जब हम कोई न्यू YouTube Channel बनाते हैं तो हमें उस समय सबसे पहले दो चीज़ों की आवश्यकता होती है जिसको हमको पहले से तैयार करके रखना होता है, और वो है चैनल का आइकॉन एंड चैनल का art. Channel icon and channel art, ये दोनों अलग-अलग चीज़ें होती हैं। तो channel icon और चैनल आर्ट क्या है वो मैं आपको थोड़ा सा ब्रीफ कर दूं। आपके चैनल की निशानी होती है, आपके चैनल का एक सिंबल होता है। जब आप कोई वीडियो देखते हैं या कोई व्यक्ति आपका वीडियो देखेगा तो जब वीडियो प्ले होते हैं उसके नीचे आपका चैनल का नाम लिखा हुआ होता है। ठीक उसके बगल में जो एक आपके चैनल की जो आइकॉन है, जिस जो आपके चैनल का परिचय देता है, उस आइकॉन को देख करके लोग समझते हैं कि ये आपका चैनल है, वो channel icon कहलाता है। और जब कोई आपके चैनल पर क्लिक करके और चैनल के अंदर घुसता है, जा कर के देखता है, तो उस समय होम पेज पर जो एक पीछे एक बैनर लगा रहता है, जैसे आप लोगों ने फेसबुक देखा होगा, एक फेसबुक में आपका प्रोफाइल फ़ोटो होते हैं और एक पीछे एक बैनर लगा हुआ होता है, तो वो चैनल का बैनर कहलाता है, चैनल आर्ट कहलाता है। तो फिलहाल इस वीडियो में आपको केवल इतना बता रहा हूँ कि चैनल का जो आइकॉन होता है उसको हम कैसे करके सेट करते हैं अपने चैनल को क्रिएट करते समय, और उस आइकॉन को बनाते कैसे हैं। channel icon के बारे में मैं आपको और एक बात बता दूँ कि channel icon आपको केवल एक बार बनाना पड़ता है जब आप चैनल क्रिएट करते हैं। चैनल का जो बैनर होता है या चैनल आर्ट होता है वो कई लोग बीच-बीच में चेंज करते हैं, दो चार छः महीने बाद, एक साल बाद थोड़ा बहुत अपडेट कर देते हैं, पर channel icon आपकी, आपके चैनल की एक निशानी होती है, उसको आपको एक बार बनाना होता है। तो कई लोग कई तरीके से बनाते हैं। चूँकि मैं कंप्यूटर पर बनाता हूँ, मैं हर काम कंप्यूटर पर करता हूँ, लैपटॉप पर करता हूँ, तो इसलिए मैं आप लोगों को लैपटॉप पर कैसे करके हम बनाते हैं वो मैं आपको दिखा देता हूँ। इसमें भी कई प्रकार की टेक्निक्स होती हैं। कई लोग फोटोशॉप पर बनाते हैं, कोई कोरल ड्रॉ पर डिज़ाइन करता है। मैं सिंपल सा एक, मेरे जो चैनल में आप देख रहे हो, इस चैनल में मैंने सिंपल सा एक पावर पॉइंट पर एक छोटा सा आइकॉन बनाया और उसको मैंने वो साइज़ दी जो यूट्यूब द्वारा रिकमेंडेड है। 300 हंड्रेड इंटू थ्री हंड्रेड पिक्सल की फ़ोटो आपकी होनी चाहिए, जेपीजी या पीएनजी जिस फॉर्मेट पे भी आपको बनाना हो। तो कई लोग मोबाइल से भी बना लेते हैं, मोबाइल में भी कई ऐप हैं जिसके द्वारा आप जो है एक छोटी सी फ़ोटो एक आइकॉन के रूप में आप क्रिएट कर सकते हैं, चैनल का बैनर भी क्रिएट कर सकते हैं। लोग थंबनेल वगैरह भी मोबाइल से बनाते हैं। मैं मोबाइल से बहुत कम इस्तेमाल करता हूँ, मैं केवल वीडियो शूट ही मोबाइल से करता हूँ। बाकी मैंने इस चैनल के जो पावर पॉइंट पर मैंने बनाया है ये वाला आइकॉन, वो मैं आपको दिखा देता हूँ इस वीडियो में।
तो इसके लिए सबसे पहले आप अपना चैनल जो है लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने के बाद इसको आप यहाँ से क्लिक करके your channel पर जाएंगे। जब आप your channel पर जाएंगे तो आपको यहाँ पे कस्टमाइज़ चैनल का ऑप्शन मिलेगा। कस्टमाइज़ चैनल में आप जब जाते हैं तो ये देखिए यहाँ पर ये ऊपर ये जो मनोज the take लिखा हुआ है लेफ्ट हैंड में, ये आपका channel icon है। और ये जो बीच में ये यहाँ से यहाँ तक ये बैनर दिख रहा है, ये चैनल आर्ट कहलाता है या चैनल का बैनर कहलाता है।
अब हम आपको आज सिखाएंगे कि मनोज the take करके ये जो चैनल का आइकॉन है, ये जो एडिट का निशान बना हुआ है, यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो आप एडिटर पर आ जाएंगे। अब ये जो आइकॉन है, ये आइकॉन मेरे जीमेल से, जीमेल का जो मेरा प्रोफाइल पिक्चर है वो ऐसा ही लगा हुआ है, तो वहाँ से डायरेक्ट आ रहा है। हम इसको चेंज कर सकते हैं अपने चैनल के हिसाब से। तो नीचे यहाँ पर ये चेंज का ऑप्शन है, इस चेंज के ऑप्शन पर हम जब क्लिक करते हैं तो ये देखिए दो ऑप्शन आते हैं। अपलोड फ़ोटो, हम यहाँ से फ़ोटो चूज़ करके अपलोड कर सकते हैं अगर मेरे कंप्यूटर में कोई फ़ोटो हो, या फिर your photo, अगर आपके गूगल अकाउंट पर कोई दूसरी फ़ोटो पड़ी हुई है तो आप उसको भी सिलेक्ट कर सकते हैं। तो फिलहाल गूगल अकाउंट में कुछ पड़ी हुई नहीं है, वही जो हमने channel icon एंड चैनल का आर्ट लगा रखे हैं वही दो चीज़ें हैं। तो मेरे कंप्यूटर पर ये फ़ोटो रखी हुई है, मान लीजिए मेरी बनी हुई रखी हुई है पहले से, तो इस फ़ोटो को मैं यहाँ सेलेक्ट करता हूँ, आइकॉन के रूप में मुझे ये चाहिए। तो ये देखिए यहाँ से मैंने इसको सेलेक्ट कर दिया और ये हमारा channel icon के रूप में अब ये सामने आ गया। इसको हम यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं जहाँ पर रखना हो। तो चैनल के आइकॉन को बनाने से पहले ये ध्यान रखना चाहिए कि हम उसकी साइज ऐसी रखें, वो डिटरमाइंड है ऑलरेडी, निर्धारित किया हुआ रखा हुआ है यूट्यूब से कि इसकी साइज़ क्या होती है। वो साइज़ का आप जब बनाएंगे तो ये बिल्कुल बीचों बीच फिक्स हो जाएगा। चलिए इतने पोर्शन में मैं इसको यहाँ से सेट कर देता हूँ। सेट करके यहाँ से सेट एज प्रोफाइल फ़ोटो मैं कर देता हूँ। अगर कर दूंगा तो अब इसके स्थान पर वो फ़ोटो दिखने लगेगी। अब मैं यहाँ से सेट एज प्रोफाइल फ़ोटो कर देता हूँ और जब ही मैंने इसको कर दिया सेव, तो आपको प्रोफाइल पिक्चर ये दिखने लगे हैं। इसको यहाँ तक आने में थोड़ा सा टाइम लग सकता है। एक बार अगर हम अपने चैनल के लॉगिन को रिफ़्रेश करेंगे, ये देखिए यहाँ पर दिखने लगा है, यहाँ पर भी ये आ जाएगा। ये देखिए यहाँ channel icon के रूप में अब यहाँ पर ये आ गया। जब हम यहाँ से कस्टमाइज चैनल पर जाते हैं तो ये देखिए ये हमारा channel icon के रूप में ये फिट हो गया। इस तरीके से आप channel icon को लगा सकते हैं। पर इस आइकॉन को बनाते कैसे हैं, इसके लिए मैं आपको बताऊं। मैं अपने एक फोल्डर में जाता हूं। इस फोल्डर में देखिए मैंने पहले से channel icon बना के रखे हुए हैं। अब ये बनाया कैसे, इसकी साइज़ क्या होनी चाहिए, तो यूट्यूब के द्वारा ऑलरेडी रिकमेंडेड है कि आपको लगभग इस साइज़ के channel icon बनाना है। मैंने इसको पावर पॉइंट पर तैयार किया है कंप्यूटर पर। अगर आप मोबाइल से बनाते हैं तो आप मोबाइल से भी बना सकते हैं, उसकी भी अलग टेक्निक है। उसके लिए आपको एक, एक दो ऐप का इस्तेमाल करना पड़ेगा, वो मैं आपको अगले वीडियो में बताऊंगा कि मोबाइल से आप channel icon kaise bana सकते हैं। मैंने सिंपली जो है पावर पॉइंट पर एक सिंपल सा डिज़ाइन तैयार किया है। आप चाहें और अच्छा डिज़ाइन बना सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड है कि आप किस तरह के डिज़ाइन बनाना चाहते हैं। अगर आपको डिज़ाइन बनाना नहीं आता है तो कोई ज़रूरी नहीं है कि आप ही बनाएं, आप किसी प्रोफेशनल व्यक्ति से भी इसका सहयोग ले सकते हैं। अपने लिए एक channel icon आप उनसे बनवा सकते हैं। ये देखिए मैंने यहाँ पे दो तीन आइकॉन्स बना के रखे हैं, दो तीन पीसेस इसके बना के रखे हैं। अभी इसके पहले तक ये आइकॉन था, अब जो है हमने इसको लगा दिया। अब इसकी साइज़ क्या होनी चाहिए, तो सबसे पहले आप जो है पावर पॉइंट पर जब इसको बनाते हैं तो इसको एक जो वर्गाकार साइज है, स्क्वायर साइज जो कहलाता है, उस टाइप का साइज लीजिए और पावर पॉइंट के इस पिक्चर को सेव कर लिया। सेव करने के बाद ये फ़ोटो यहाँ पर ये रखी हुई है, ये वाली फ़ोटो है, ये वाली फ़ोटो और इसकी साइज़ क्या है, जब हम इसके ऊपर कर्सर ले जाते हैं तो देखिए 960 इंटू सेवन ट्वेंटी, नौ सौ साठ और 720 पिक्सल का ये बना हुआ है। हम इसको धीरे से एडिट कर सकते हैं। ये थोड़ी सी पिक्चर बड़ी बन गई है, हम इसको छोटे रूप में सेव करना चाहते हैं तो हम यहाँ से इसको ओपन करते हैं, ओपन विद पेंट में। जिसको सिंपली कंप्यूटर का नॉलेज है थोड़ा बहुत, उनको पेंट ब्रश वगैरह आता होगा ये करना। यहाँ पर देखिए ऊपर एक चीज़ लिखा हुआ है रिसाइज कोने में, हम इसको रिसाइज करते हैं। यहाँ से हमको जो पिक्सल चाहिए है उसको सिलेक्ट करते हैं और यहाँ से हम 300 पिक्सल इसको कर देते हैं और इसको हम यहाँ से ओके कर देंगे तो ये उस साइज की दिखने लगती है। अब हम यहाँ से इसको सेव कर लेंगे एज जेपीजी या पीएनजी। ये देखिए सेव कर रखा है 300 और 225 पिक्सल के साइज की फ़ोटो और मैंने इसको लगा दिया। याद रखिएगा यूट्यूब जो है तीन सौ इंटू तीन सौ, three hundred into three hundred pixel की फ़ोटो को रिकमेंड करते हैं, उस साइज़ की फ़ोटो आप बना सकते हैं। इसी तरह से मैंने इसको भी, ये जो आइकॉन बना हुआ है जिसको अभी अभी मैंने किया है, ये देखिए तीन सौ इंटू तीन सौ से थोड़ा छोटा है।
तो उम्मीद है आपको बात समझ में आई होगी कि एक channel icon आप कैसे बना सकते हैं। अगर आपको पावर पॉइंट का काम आता है, आपको अगर नहीं आता है तो आप किसी भी व्यक्ति का सहयोग ले सकते हैं जिनको कंप्यूटर पर काम आता है या ड्राइंग व्राइंग का काम आता हो थोड़ा बहुत, जिसको पावर पॉइंट या फोटोशॉप पर काम आता हो या किसी को कोरल ड्रॉ पर काम आता हो, ऐसे किसी दोस्त से बंधु से आप एक छोटा सा अच्छा सा आइकॉन बनवा के अपने चैनल के लिए उसको अप्लाई कर सकते हैं। वीडियो देखने का बहुत धन्यवाद।